दोस्तो हमने ये एक्टिनोइड सीरीज देखने के बाद हमारी एक्टिनोइड सीरीज के जितने भी एलिमेंट्स है उसकी इलेक्ट्रोनिक कन्फिगरेशन हम देखना साहते हैं उसमें एक्टिनोइड नहीं लेकिन लेंथेनोइड की सीरीज के हम कुछ एलिमेंट्स की इलेक् ड्रॉ करेंगे Electronic Configuration of Lentanoid Series चालो दोस्तो अब आपको शायद पता चल गया होगा कि यह Lentanoid Series में कौनसे कौनसे Element आते हैं तो मैं बताता हूँ Lent Suri Prince Nii Promise T की Europe के घेंडे के टाबडिया तर्बियम दीस लेके दीस लेके होल में जाके अरे अर्बियम बत्थू बत्थू थू थूलियम यिस्ट लुट गए तो ये जो दीख रहा है आपको हमित्र दीख रहा है न सबको तो ये सब एलिमेंट मैंने शॉर्टिंग के अकोरडिंग यहां पे लाइन में लिख लिया है अब लेंधे नम का 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 66 67 68 69 70 एन लुटेशियम पसेस 71 एटोमिक यस नमबर मैं इन सबका नाम यहां पे नहीं लिखूंगा लेकिन बोल देता हूं लेंधे नम सीरियम प्रो एक नहीं प्रिसियोडीमियम नियोडीमियम पी एम का मटलब होता है प्रोमिथियम एसम समेरियम यूरोपियम जीडी गेडोलिनियम टीबी टर्बियम दीवाइडिस प्रोसियम होलमियम अर्बियम थूलियम यीटर्बियम एन लुटेशियम तो ये सब इसके क्या हो जाएंगे नाम हो जाएंगे दुस्तों तो आप लोग ये नाम अगर अच्छे से याद रखने हैं तो सिम्बॉल देख देखिये उसके नाम को याद रखने का बोलने का ट्राइ करो पाँच पाँच बार दस दस बार नाम बोलोगे ऐसे रिपीट करोगे तो आपको यह आटोमेटिक याद रह जाएगा ओके चलो नेक्स्ट देख रहे है उसकी इलेक्ट्रोनिक कंफिगरेशन हम देखना चाहते है अब दोस्तो इसके अंदर अगर यह आपके शिक्स्ट पिरियर्ड में आता है तो इसके आगे इलेक्ट्रोनिक कंफिगरेशन में इनर्ट ग्यस कौन आएगा यह आप लोग बता सकते हो I think यह आई थिंग इट सर्थ जेनोन ओके जेनोन के साथ उसके बाद हमें मिल रहा है कौन 5D चलो यहाँ पे लिख रहा है 5D 4F and 6S या तो हम ऐसा भी लिख सकते है 4F 5D and 6S अपने कॉमन इलेक्टोनिक कंफिगरेशन देखा है अब हम क्या कर रहे है यहाँ पे F डाल दिया मैंने इधर यह मैंने D का इलेक्टोनिक कंफिगरेशन दालने के लिए D के 5 सफशल डाले और यह हो गया 6S चलो अब क्या कर रहे है हम यहाँ पे number of electron डालना चाहते है अब जैनोन कितना होगा दूस्तो जैनोन का atomic number कितना है बोलो दोस्तो जल्दी यार आप लोग नहीं बता होगे तो मुझे कौन बताएगा तो जैनोन का atomic number है 54 दोस्तो कितना है 54 मैंने यह box जो दिखाया है न सिर्फ यह पहले वाले के ही दिखाऊंगा मैं फिर आपको हमें यहाँ पे assume ही करना है हर बार कि भई इसको ऐसे किया जाता है चलो जैनोन आया यहाँ पे तो lengthenum जो element है आपका उसके अंदर सबसे पहले 54 आया ना 55 56 और लास्ट होगा 57 इसी लिए इसका electronic configuration क्या मिला 4F0 5D1 6S2 दस्तो अब हम क्या कर रहे हैं similarly cdm का electronic configuration ड्रॉ करना चाहते है तो हमें क्या मिलेगा same as it is जैसे यहाँ पे दीख रहा है हमें कि यह 5D है और यह 4F है और यह 6S है तो दोस्तो यह 6X में दो आ गए 5D में एक आया और 4F में एक आया तो 4F1 5D1 6S2 चलो हो गया अब PM का क्या होगा PR का तो इसका electronic configuration में अब D निकल जाएगी देखो दी directly आ रही है कि इसमें gadolinium में D आती है serium में D आती है और last lutetium में D आती है देखो है ना बस बाकी सब में 4F3 यह सीधा 3Q हो गया क्योंकि आप अगर देखोगे तो यह 59 है तो यह जैनन 54 55 56 तब जाके 4F में कितने आएंगे तीन एन डी नियोडिमियम के अंदर 4F4 यह स्टू PM प्रोमिथियम में 4F5 6S2 समेरियम में 4F6 6S2 और यह हो जाएगा 4F7 6S2 दिख रहा है ऐसा दिख रहा है ऐसा गेडो लिनियम में क्या हुआ 4F7 5D1 6S2 जो नया आने वाला इलेक्टरन कहा गया 5D में क्योंकि 4F7 जो होता है न वो बहुत स्टेबल है और स्टेबल है एक दो तीन चार पाच छे और साथ तो यह F7 वाली और्बिटल जो है वो स्टेबलिटी ज्यादा है इसलिए यह अपना एक इलेक्टरन इसमें ले जाना चाहता है वापस यहाँ पे 4F9 क्योंकि अभी यह 8 थे 6S2 4F10 6S2 4F11 6S2 4F12 6S2 4F13 6S2 4F14 6S2 एंड लास्ट लूटेशियम 4F14 5D1 6S2 तो ऐसे डी और्बिटल इसमें आती है चलो क्लियर है दुस्तों भाई इलेक्टरनिक कन्फिगरेशन समझ में आई आई आपको कि कैसे ड्रॉ की जाती है यह डी जो है वो फुल फिल है 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, 14, 14 हो जाएगा तो यह सबसे ज्यादा स्टेबल रहता है और इसी लिए हमें क्या मिल रहा है यहाँ यह क्या मिला हमें इलेक्टरनिक कन्फिगरेशन ओफ देस लुटेशियम अब यहाँ पे कुछ अक्सेप्सनल केसिस में सीरियम में पता नहीं उसको की डी में इलेक्टरन क्यों गया लेकिन गेडोलिनियम को पता है कि D में इलेक्ट्रोन क्यों गया क्योंकि 8 इलेक्ट्रोन हो उससे ज़्यादा F में 7 इलेक्ट्रोन होंगे तो उसकी stability बढ़ेगी इसलिए वो एक अपना इलेक्ट्रोन 5D में ले जाता है clear समझ में आ रहा है yes दोस्तो मेरे खयाल से आपको ये चीज समझ में आ गई होगी है न यहाँ पे हमारा जो ये इलेक्ट्रोनिक कन्फिगरेशन दीख रहा है उसके साथ हम अगर सेट अप करेंगे तो ये 5D1, 5D1 और 5D1 ये तीनों में है अब यहाँ पे आपने देखा it is ln है न और यहाँ पे देखोगे तो ln प्लस 2 है ln प्लस 3 है है के नहीं यस तो ये सब में इसमें एक भी इलेक्ट्रोन रीमू नहीं हो इसमें 2 इलेक्ट्रोन गए तो सबसे पहले 2 इलेक्ट्रोन जाते हैं तो किसमें से जाएंगे 6S0 हो गया सब में बाकि जैसा देख रहा है वैसा ही प्लस 2 होने की वज़ा से ये D का इलेक्ट्रोन भी देखो F में चला गया और इसलिए ये सिरियम के अंदर ही ऐसा हुआ है देखना ये exceptional cases की electronic configuration है बाकि इसमें D as it is रहा है देखो अगर प्लस 3 होता है तो वापस इस सब में से एक-एक electron F में से भी चला जाएगा लेकिन F में जाने से पहले D में से जाएगा इसलिए ये जो है वो F as it is रहा 7 और F 14 बाकि सब में से एक-एक electron F में से कट गया और हमारी ये electronic configuration हो गए अब ये क्या है table ln का atomic radius ionic radius के साथ compare किया ये है ln प्लस 4 ये है ln और ये है ln प्लस 3 तो ये देखो आपको दिखाया इधर कि प्लस 4 का जो है गलती हो गई है ये ये table एक्चुली ऐसे होना चाहिए क्योंकि ये प्लस 4 दिखाया तो F पूरा बेचारा खाली हो गया इदर तो it is not a radius it is a electronic configuration लास्ट दो कॉलम जो दिख रहा है that is the atomic radius and it is the ionic radius आप देखो when you move from left to right in this series what happen atomic radius will decrease continuously 87 से 73 इतना ज्यादा नहीं कम हो लेकिन simultaneously क्या होता है कम similarly ln प्लस 3 के अंदर भी वो कम ही हो रहा है और ज्यादा तर याद रखना ln जो है वो प्लस 3 ही oxidation पसेस करता है क्लियर है दोस्तो तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा और अच्छे से इसको study करो और तैयारी करो